हेलो बच्चों, SPG classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम विनय पत्रिका का अध्ययन करेंगे जो tulsidas ने लिखा है। तो कबहू कहो यही रहनि रहोंगो, कबहू कहो यही रहनि रहोंगो, श्री रघुनाथ कृपालु कृपाते संत स्वभाव गहोंगो। तो यहाँ पर बच्चों कबहू को माने कभी, है ना, रहनि माने जीवन, रहन सहन जीवन, और गहोंगो माने प्राप्त करूंगा। क्या कभी मुझे इस प्रकार का जीवन प्राप्त होगा, क्या कभी मैं इस प्रकार रहूंगा। और श्री रघुनाथ कृपालु कृपाते संत स्वभाव गहोंगो, क्या मैं दयालु श्री रघुनाथ जी की कृपा से संतों जैसा, सज्जनों जैसा स्वभाव ग्रहण करूंगा। फिर इसके बाद जथा लाभ संतोष सदा काहू सो कछुन चहोंगो। यहाँ पर tulsidas जी कहते हैं मुझे अपने परिश्रम से जो कुछ भी प्राप्त हो जाएगा मैं उसी में सदैव संतोष मानूंगा और किसी से कभी किसी वस्तु की कामना यानी इच्छा भी नहीं करूंगा। फिर इसके बाद परहित निरत निरंतर मनक्रम वचन नेम निभहोंगो। परहित माने दूसरों की भलाई, है ना, निरंतर माने लगातार, निरत माने लगे रहना, मन क्रम वचन माने मन क्रम और वचन से नेम माने नियम, निभाऊंगो माने होता है निभाऊंगा। मैं मन, मैं मन वचन और कर्म से निरंतर दूसरों का कल्याण, दूसरों की भलाई करने में संलग्न रहूंगा, लगा रहूंगा, है ना, और इस नियम का सदैव पालन करता रहूंगा। इसके बाद बच्चों परुष बचन अति दुस्सह श्रवण सुनि ही पावक न दहोंगो। परुष माने होता है कठोर, बचन माने बचन, अति दुस्सह, अति माने बहुत, दुस्सह माने असहनीय, श्रवण माने कानों से, सुन माने सुन करके, ते पावक, पावक माने आग, दहोंगो माने होता है जलूंगा। मैं अपने कानों से अत्यंत कठोर और असहनीय, असह्य जो सहन न किया जा सके, असह्य वचन सुनकर भी क्रोध की अग्नि में कभी नहीं जलूंगा, अर्थात अपमानित होने पर भी क्रोध नहीं करूंगा। इसके बाद विगत मान, मान माने घमंड, घमंड से विगत माने दूर, है ना, सम शीतल मन, अपर माने दूसरे, गुण माने गुण और दोष, गुण नहीं दोष कहूंगो। विगत मान सम शीतल मन परगुण नहीं दोष कहूंगो। मान अपमान की भावना से दूर होकर अपने मन को सुख दुख के प्रभाव से मुक्त और शांत रखूंगा। परगुण नहीं दोष कहूंगो यानी जो है मैं सदैव दूसरे के गुणों का वर्णन करूंगा, कभी किसी के दोषों का उल्लेख नहीं करूंगा। गुणों को बताऊंगा लेकिन दोष नहीं कहूंगा। परिहरि देह जनित चिंता दुख सुख समबुद्धि सहोंगो। tulsidas प्रभु यही पथ रही अविचल हरि भक्ति लहोंगो। tulsidas जी कहते हैं कि मुझे ऐसा जीवन कब मिलेगा, मुझे ऐसा जीवन कब मिलेगा जबकि मैं अपने शरीर से संबंधित शारीरिक चिंताएं, शारीरिक चिंताओं को या शरीर से संबंधित चिंताओं को छोड़कर दुख और सुख को समान भाव से सहन करूंगा। अर्थात सुख के अवसर पर अहंकार नहीं करूंगा और दुख के समय विचलित नहीं होऊंगा। हे प्रभु, मैं संतों के इसी मार्ग पर चलता हुआ भगवान की अविचल भक्ति कब प्राप्त करूंगा, भगवान की अविचल भक्ति कब प्राप्त करूंगा। तो बच्चों यहाँ पर प्रस्तुत पद में, तो बच्चों यहाँ पर प्रस्तुत पद में गोस्वामी जी ने संतोष पूर्वक संत स्वभाव धारण करने तथा भगवान के चरणों में अचल भक्ति प्राप्त करने की अभिलाषा इच्छा की है। इसके बाद परिहर देह जनित चिंता से तात्पर्य इंद्रियों और शरीर के सुख की चिंता के त्याग से है, यानी इंद्रियों का सुख है इनका त्याग से है। भाषा बच्चों यहाँ ब्रज भाषा है और रस यहाँ पर शांत है और शब्द सत्य यहाँ अभिधा है, है ना, <coughs> क्योंकि भक्ति है। गुण प्रसाद छंद गेय पद इस प्रकार से। अगला देखते हैं। ऐसी मूढ़ता या मन की परिहरि राम भगत सुर सरिता आस करत ओस कन की। मूढ़ता माने बच्चों होता है मूर्खता, है ना। परिहर माने छोड़ करके, परिहर माने छोड़ करके, ओस कन माने होता है ओस की बूंदे। तो ऐसी मूढ़ता या मन की, तो tulsidas जी यहाँ अपनी दीनता प्रदर्शित करते हुए श्री राम से अपने उद्धार यानी मोक्ष की प्रार्थना करते हैं। तो tulsidas जी कहते हैं ऐसी, ऐसी मूढ़ता या मन की, tulsidas जी कहते हैं कि यह मन ऐसी, यह मन कुछ ऐसी मूर्खता कर रहा है कि यह श्री राम की भक्ति रूपी, यहाँ पर देखिए परिहर माने त्याग करके राम भगत सुर सरिता में रूपक अलंकार, राम की भक्ति रूपी गंगा, सुर सरिता माने गंगा, तो राम श्री राम की भक्ति रूपी गंगा को त्याग कर और ओस आस करत ओस कन की, अब विषय रूपी जो सांसारिक विषय है, सांसारिक इच्छाएं, विषय रूपी ओस की बूंदों के द्वारा अपनी प्यास बुझाना चाहता है, है ना।
इसके बाद धूम समूह निरख चातक ज्यो त्रसित जानि मति घन की, और नहीं ता शीतलता न बारी अपुनि हानि होति लोचन की। धूम समूह माने धुएं का गुब्बार, धुएं का समूह है। निरख माने देख करके, चातक माने पपिया, त्रसित माने प्यासा, मति माने बुद्धि, घन माने बादल। इसके बाद नहिता शीतलता न ठंड, शीतलता माने ठंडापन, वारि माने पानी, अपुनि हानि होति लोचन की, लोचन माने आंखों की। तो इसका यह व्यवहार यानी मन का, मन का व्यवहार, इसका यह व्यवहार ऐसा ही है जैसे प्यासा पपीहा धुएं के गुब्बार को देखकर उसे बादल समझ लेता है और पानी के लिए उसी की ओर टकटकी लगाकर देखने लगता है, परंतु उसको निराशा ही, निराश ही होना पड़ता है, क्योंकि वहाँ, क्योंकि वहाँ से उसे न पानी मिलता है और न उसकी प्यास ही तृप्त हो पाती है। पुनि हानि होती लोचन की, पुनि हानि होती लोचन की। इस प्रकार के इस प्रकार के मूर्खतापूर्ण व्यवहार से आंखों को भी उसी प्रकार व्यर्थ ही कष्ट होता है जिस प्रकार ज्यो गज कांच बिलोक सेन जड़ छाह आपने तन की, और टूटत अति आतुर आहार बस छति विसारी आनन की। तो सेन माने बाज पक्षी, छति माने छति यानी हानि, आनन माने मुख यानी चोंच। तो जिस प्रकार, जिस प्रकार मूर्ख बाज भूमि पर पड़े कांच अथवा दीवार में अपनी परछाई यानी दर्पण में शीशा में अपनी परछाई है ना देखकर उस प्रतिबिंब को अपना प्रतिद्वंदी समझता है, अपना दुश्मन समझता है और उसको अपना आहार समझ लेता भोजन, और भूख से व्याकुल होने के कारण उस पर टूट पड़ता है। ऐसा करते हुए उसको ध्यान ही नहीं रहता है कि वहां टक्कर मारने पर उसके मुख यानी चोंच की ही हानि हो जाएगी। कहलो कहो कुचाल कृपानिधि जानत हो गति मन की, और tulsidas प्रभु हरहु दुसह दुख करहु लाज निज पन की। तो यहाँ पर कृपानिधि आया है भगवान राम के लिए, दया के सागर। और जानत हो गति मन की, गति माने दशा, मन माने मन, और हरहु दुसह दुख करहु लाज निज पन की। हे कृपा के सागर, हे कृपा के सागर प्रभु, मैं अपने इस मन के दोषपूर्ण एवं तुच्छ यानी नीच तुच्छ कर्मों का वर्णन कहाँ तक करूं, है ना। कहलो कहो कृपालु कृपानिधि, आप अंतर्यामी हैं, अंदर को जानने वाले, अंदर की बात जानने वाले हैं, इसलिए आप मुझ सेवक के मन की बात को भली प्रकार जानते हैं। अंत में तुलसीदास जी श्री राम से अपने उद्धार की प्रार्थना करते हुए कहते हैं कि हे प्रभु, शरणागत का उद्धार करने की, उद्धार माने मोक्ष, मुक्ति, उद्धार करने की अपनी प्रतिज्ञा पर विचार करते हुए आप इस भयंकर दुख से मेरा उद्धार कीजिए, मेरा उद्धार कीजिए। काव्यगत सौंदर्य में बच्चों ये लिखना मैं समझा देते हैं। इस पद में गोस्वामी तुलसीदास ने जीव के अज्ञानपूर्ण व्यवहार का वर्णन करके यह बताने का प्रयत्न किया है कि हम लोग स्वार्थ सिद्धि के लिए, मतलब के लिए, है ना, जो भी कार्य करते हैं उसमें प्रायः हानि ही उठानी पड़ती है। बच्चों भाषा तो वही ब्रज है, शैली यहाँ मुक्तक है, अलंकार यहाँ रूपक कई बार दिखाई दिया है, है ना, और भ्रांतिमान भी है, अनुप्रास और रूप का संयुक्त है। रस बच्चों यहाँ भक्ति की बात है ना, इसलिए शांत रस है और गुण प्रसाद है। छंद यहाँ गेय पद है। हे हरि कसन हरहु भ्रम भारी, यद्यपि मृषा सत्य भासे, जब लग नहीं कृपा तुम्हारी। तो कस माने क्यों, मृषा माने मिथ्या, झूठ। जीव माया में पड़ करके, ये जो हमारी आत्मा है ये सांसारिक माया में पड़ करके संसार को ही सत्य मानकर दुख पाता है, जबकि संसार सत्य नहीं, सत्य क्या है? भगवान, है ना। संसार का मोह छोड़कर भगवान को भजने पर ही वह सुख और शांति प्राप्त कर सकता है। इसी का वर्णन यहाँ हुआ है। तो आइए देखते हैं। हे हरि कसन हरो ब्रह्म भारी, और यद्यपि मृषा सत्य भासे, जब लग नहीं कृपा तुम्हारी। तो हे हरि, आप मेरे इस भारी भ्रम को दूर क्यों नहीं करते हैं? यद्यपि यह संसार झूठ है, मिथ्या है, असत्य है, तथापि जब तक आपकी कृपा नहीं होगी, है ना, तब तक यह सत्य सा ही दिखाई देता है, सत्य सा ही प्रतीत होता। कौन? ये संसार। अर्थ अविद्यमान जानिए संसृत नहीं जाय गोसाई, अब बिनु बांधे निज हटसट परबस पर्यो कीर की नाई। तो यहाँ पर बच्चों अविद्यमान, अविद्यमान माने क्या होता? नाशवान। अर्थ माने इंद्रियों के विषय, और संसृति माने होता है संसार। मैं जानता हूं कि इंद्रियों के विषय नाशवान है, ये संसार जो है नाशवान है, तथा उनके विषय सुख क्षणिक, किंतु हे स्वामी इतने पर भी इस संसार से छुटकारा नहीं मिल पाता, अर्थात मैं देखता हुआ भी अंधा हूँ।
मैं बिना किसी के बांधे स्वयं अपनी ही हट से इस प्रकार पराधीन हुआ पड़ा हूँ, जैसे तोता दाने के लालच में बहेलिए के जाल में स्वयं फंस जाता है। सपने व्याधि विविध बाधा भय मृत्यु उपस्थित आई, अवैध अनेक उपाय करें जागे बिन पीर न जाई। यहाँ पर व्याधि माने बीमारी, विविध माने अनेक प्रकार, बाधा माने कठिनाई। तो जैसे स्वप्न में, जैसे स्वप्न में अनेक भयंकर रोग आकर दबा लेते हैं तथा ऐसा प्रतीत होता है सपने में, तो ऐसा प्रतीत होता है कि मानो मृत्यु ही आ गई हो। तब ऐसी स्थिति में वैद्य यानी डॉक्टर कितनी ही चिकित्सा करे, किंतु जब तक व्यक्ति जागता नहीं तब तक उसका दुख दूर नहीं हो सकता। इसी प्रकार माया में पड़कर लोग अनेक यातनाएं भोग रहे हैं, साथ ही उन्हें दूर करने के उपाय भी कर रहे हैं, परंतु बिना आत्मज्ञान, बिना अध्यात्म के माया से छुटकारा पाना पाना संभव नहीं है। श्रुति गुर साधु सुमृति सम्मत यह दृश्य सदा दुखकारी, अतः बिन तजे और भजे बिनु रघुपति विपति सके को टारी। वेद गुरु वेद गुरु संत और स्मृतियां सभी एक स्वर में कहते चले आए हैं कि यह दृश्यवान जगत जो संसार दिखाई देता है यह सदा दुख रूप है। जब तक इसे त्याग कर रघुनाथ जी का भजन नहीं किया जाता तब तक कौन ऐसा समर्थ है, कौन ऐसा शक्तिशाली है, कौन ऐसा व्यक्ति है जो आवागमन के चक्र से मुक्त हो सके। बहु उपाय संसार तरन कह विमल गिरा श्रुति गावे, और तुलसीदास मैं मोर गए पिनु, तुलसीदास मैं मोर गए बिनु जिय सुख कबहु न पावे। वेद निर्मल वाणी से कह रहे हैं कि संसार सागर से पार होने के अनेक उपाय हैं, किंतु तुलसीदास जी का मत है जब तक मैं और मेरा का भाव दूर नहीं होता तब तक यह जीव कभी सुख नहीं पा सकता। अगला टॉपिक देखिए, अबलो नसानी अब न नसई हो, राम कृपा भव निशा सिरानी, अजागे फिर न डसई हो। तो बच्चों अबलो माने अब तक, नसानी माने करनी बिगाड़ी, जो कर्म बिगड़े हुए हैं नसानी। तो यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास ने विगत जीवन के प्रति जो बीता हुआ जीवन है उसके प्रति पश्चाताप व्यक्त किया है और साथ ही आने वाले जीवन के लिए, आगे जो भावी जीवन है के लिए सुपथ अच्छे मार्ग पर चलने का दृढ़ संकल्प भी करते हैं। अब उन्हें विवेक की प्राप्ति हो गई है, तो इसीलिए वो कहते हैं कि अबलो नसानी अब न नसई हो। तो गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि अभी तक तो अभी तक तो मैंने अपनी करनी बिगाड़ी, अभी तक तो मेरे कर्म बेकार थे, परंतु अब नहीं बिगाड़ूंगा, है ना, भविष्य में सचेत रहूंगा। रघुनाथ जी की कृपा से संसार रूपी रात्रि समाप्त हो गई है।
भव निशा माने होता है संसार रूपी रात्रि, है ना, और सिरानी माने बीत गई, और जागे फिर न डसई हो, और जो है रघुनाथ जी की कृपा से संसार रूपी रात्रि समाप्त हो गई है। जिस अविद्या, जिस अविद्या के कारण मैं विषय वासनाओं के प्रति आसक्त था, यानी विषय वासनाओं से मैं प्रेम करता था, वे अब प्रायः समाप्त हो गई हैं। अब जग जाने पर मैं बिछौना नहीं बनाऊंगा, अर्थात अब अज्ञान रूपी निद्रा के वशीभूत नहीं होऊंगा। पायो नाम चारु चिंतामणि उर करते न खसई हो। चारु माने सुंदर होता है, उर माने हृदय और कर माने हाथ, यानी हृदय रूपी हाथ से खिसकने नहीं दूंगा। तो वही तुलसीदास जी कहते हैं कि समस्त चिंताओं को दूर करने वाली राम नाम रूपी श्रेष्ठ चिंतामणि मुझको प्राप्त हो गई है, है ना। अब मैं इसको, इसी चिंतामणि को, अब मैं इसको हृदय रूपी अपने हाथ से नहीं गिरने दूंगा। श्याम रूप सुचि रुचिर कसौटी चित कंचन ही कसई हो। श्याम माने सांवला, रूप सुचि माने पवित्र, रुचिर माने मन को लगने वाली, कसौटी है ना, कसौटी, चित माने मन, कंचन ही माने सोना। रघुनाथ जी के श्यामल और पवित्र रूप को कसौटी बनाकर मैं उस पर अपने मन रूपी स्वर्ण को घिसकर देखूंगा और कसौटी पर लकीर खींच कर ही स्वर्ण के खरेपन की परीक्षा की जाती है। इसी प्रकार मेरा मन रघुनाथ जी के श्यामल रूप में जितना रमेगा, उसी अनुपात में मैं अपने मन को पवित्र समझूंगा। परबस जानि हस्यो इन इंद्रिन निज बस होए न हसई हो। पहले मैं मन का गुलाम था, मन के अनुसार चलता था। पहले मैं मन का गुलाम था और अब इंद्रियां मन और तब इंद्रियां मनमानी करती थी। पहले मैं मन का गुलाम था और तब इंद्रियां मनमानी करती थी, वह मुझे तरह तरह के नाच नचाती थी, परंतु अब मैंने मन को अपने वश में कर लिया है। अब अपने मन और इंद्रियों को मनमानी करने की छूट देकर मैं समाज में उपहास का पात्र नहीं बनूंगा। मन मधुकर पन कर तुलसी रघुपति पद कमल बसई हो। तुलसीदास जी कहते हैं कि अब मैंने प्रण कर लिया है कि मेरा मन रूपी भंवरा, मेरा मन रूपी भ्रमर यानी श्री रघुनाथ जी के चरण रूपी कमल कोश के भीतर ही निवास करेगा, जिससे वह उड़कर कहीं अन्यत्र जाने ही न पाए। कहने का मतलब हम भगवान राम के चरणों को कमल मानेंगे और मेरा मन भंवरा है और उस कमल में ही मेरा मन रहेगा, संसार के विषयों में नहीं पड़ेगा।
काव्य सौंदर्य में बच्चों तुलसीदास जी का आत्मज्ञान मुखर हुआ है। भाषा ब्रज भाषा, शैली मुक्तक, अलंकार, रूपक एवं अनुप्रास, रसांत, शब्द शब्द लक्षणा, गुण यहाँ पर प्रसाद, छंद, गेय पद, भाव साम्य। देखिए भाव साम्य में समुद्र को लांघने से पूर्व हनुमान जी भी इसी प्रकार अपने हृदयस्थ श्री राम जी का बार बार ध्यान करते हैं कि श्री राम नाम रूपी, श्री राम नाम रूपी चिंतामणि कहीं खिसक न गई हो, है ना। बार बार रघुबीर संभारी, तरक्यो पवन तनय बल भारी। धन्यवाद बच्चों, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कमेंट करो और शेयर कर देना जिससे अन्य बच्चों को भी फायदा मिले। धन्यवाद।